नमस्कार, Jeevan Utsah News पर आप सब दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है और मैं रमेश शर्मा, जैसे कि आजकल आपको लेकर चल रहा हूं हिमाचल प्रदेश में तीन विधानसभा सीट के लिए और एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के लिए मंडी संसदीय क्षेत्र से उपचुनाव होने जा रहे हैं। आज मैं आपको जिस व्यक्तित्व से मिलाने जा रहा हूं वो व्यक्तित्व किसी भी पहचान के मोहताज नहीं है, कहीं उनको कोई इंट्रोडक्शन देने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि वह खुद एक ऐसे परिवार से बिलोंग करती हैं जो अपने आप में राजाओं का परिवार है और उनके पति राजा वीरभद्र सिंह जी, उनके बारे में कौन नहीं जानता है, not in Himachal Pradesh but entire India. Raja Virbhadra Singh ji का अपना खुद का एक व्यक्तित्व रहा है। उनके कहे हुए शब्द, उनके द्वारा किए गए कार्य शायद ही कोई व्यक्ति भुला सकता हो। आज उनकी पत्नी प्रतिभा सिंह जी मंडी संसदीय क्षेत्र से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के चुनाव में उतरी हैं। तो आज हम उनके साथ चर्चा करते हुए चलेंगे इस उपचुनाव में किस तरह से उनकी शुरुआत हुई है, क्या राजा वीरभद्र सिंह जी की सोच वो डेवलप कर पाएंगी, क्या उस सोच को समाज के बीच में इंप्लीमेंट कर पाएंगी या केवल राजनीति करेंगी। ये सारी चर्चा हम आपके बीच में लेकर चलेंगे और उस चर्चा में आप हमारे साथ में बने रहिए। इनके साथ हम आज इस पूर्ण विषय पर बात करते हुए आपके बीच में लेकर आएंगे। अच्छा प्रतिभा सिंह जी, अब ये प्रश्न जो मेरा है, इस प्रश्न को मैं आपके अब राजनीतिक जीवन से जोड़ना चाहता हूँ। यदि आप मेंबर ऑफ पार्लियामेंट चुनी जाती हैं, मंडी संसदीय क्षेत्र के लिए किस तरह की चीज़ों पे आपका फोकस है और क्या आप समझती हैं कि अभी लोगों की ये रिक्वायरमेंट्स हैं और अगर आप मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बन जाती हैं तो इन चीज़ों पे इन लोगों को या मंडी संसदीय क्षेत्र के लिए आप कार्य करेंगी?
देखिए, मेरा कोई राजनीति में आने का ऐसा बड़ा भारी रुचि नहीं थी, या पहले भी मैंने दो बार चुनाव लड़े, उस वक़्त भी कुछ ऐसे हालात बने, ऐसी परिस्थिति बनी कि मुझे चुनाव लड़ना पड़ा।
जी।
हालांकि वीरभद्र सिंह जी तो लास्ट मोमेंट तक, लास्ट मोमेंट तक मना करते रहे। उन्होंने दूसरे हमारे इस क्षेत्र के जो मंत्रीगण थे, जैसे ठाकुर कौल सिंह जी शीर्ष नेता थे, और लोग थे, रंगीला राम राव जी थे, वो भी मंडी पार्लियामेंट्री हलके से संबंध रखते थे, तो उन लोगों को भी कहा कि आप क्यों नहीं लड़ते, वाई do you want कि प्रतिभा सिंह जी आगे आए, मैं नहीं चाहता कि ये चुनाव लड़ें, आप, आप लोग आओ और आप चुनाव लड़ो।
जी।
पर इन्होंने हामी नहीं भरी और अंततः अंततः उनको दुखी मन से ये फैसला करना पड़ा कि चलो अब आप ही सही, कोई ना कोई तो हमारे को खड़ा करना पड़ेगा। तो उन्होंने बड़ी खुशी से नहीं, पर ये समझ के कि चलो कोई बात नहीं, पार्टी की सेवा करनी है, पार्टी का काम करना है और इस वक्त ज़रूरत है पार्टी को तो आप खड़ी हो जाए। तो उस वक्त भी मुझे ये कार्यभार उन्होंने सौंपा और उस वक्त भी उन्होंने मुझे यहाँ से बहुत मदद की। हर, मैंने आपको बताया कि वो हर आ, काम को इतना सीरियसली करते थे जिस बात की हम हमारी सोच भी नहीं होती थी वैसे वैसे उन्होंने डायरेक्शन देने, पार्टी के लोगों को समझाना, हर काम को, और हम उस बैटल फील्ड में सफल होके बाहर निकलते थे। अब आपने कहा कि आपका आप क्या कर सकती हैं एज मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। देखिए, पहले भी जब उन्होंने मुझे लोगों ने यहाँ से चुनकर भेजा और केंद्र सरकार में पार्लियामेंट में शामिल होने का सुअवसर मुझे प्रदान हुआ, तो वहाँ जाकर मेरी मेरे को ऐसा लगा कि कितना बड़ा फोरम है, कितनी बड़ी संस्था है जिसमें हम कभी स्वप्न में भी नहीं सोच सकते थे, वहाँ पर लोगों ने मुझे चुनकर भेजा है।
जी। जी।
मैं आज भी दिल से मंडी पार्लियामेंट्री हलके के लोगों का धन्यवाद करती हूँ कि उनकी वजह से मैं वहाँ तक पहुँची और मुझे वहाँ पर आभास हुआ कि किस तरीके से और जो स्टेट से लोग चुनकर आते हैं वो अपनी अपने क्षेत्र के लिए कैसी लड़ाई लड़ते हैं, कैसी अपनी समस्याओं को वहाँ पर रखकर उसका समाधान करवाते हैं।
जी।
तो कुछ समस्याएं हमारे क्षेत्र की भी थी, हम भी चाहते थे कि हमारे क्षेत्र की लड़ाई हम लड़ें और जैसे अन्य एमपीज लड़कर कोई बड़े हॉस्पिटल की बात करता था, जैसे पीजीआई जैसी संस्थान की मांगे उन्होंने की, एम्स जैसे संस्थाओं की मांगे उन्होंने की और वो उस बात को पा भी लेते थे।
जी। जी।
तो मैंने कहा क्यों ना हम भी हिमाचल प्रदेश के लिए एक ऐसी इंस्टीट्यूशन की मांग करें। तो पिछली बार जब मैं एमपी थी और माननीय वीरभद्र सिंह जी यहाँ पर मुख्यमंत्री थे, तो ये लोगों की डिमांड थी कि हमारे जो लोग यहाँ पर बीमार होते हैं उनको पीजीआई ले जाना, वहाँ तक पहुँचाना बहुत दिक्कत है, बहुत तकलीफ़ है, तो हम चाहते कि एक बड़ा अस्पताल यहाँ पर भी आए।
बिल्कुल। जी।
तो उसमें सरकार का भी मुझे सहयोग मिला, हमारी कांग्रेस की सरकार का भी, और हमने जाकर दिल्ली में ये बात की और मैंने भी संसद में इस बात को उठाया कि हम चाहते हैं कि इतना बड़ा मेडिकल कॉलेज हमको मिलना चाहिए, उसके लिए भूमि उपलब्ध करवाना, वो माननीय वीरभद्र सिंह जी ने उसकी लिए कार्रवाई करवाई और वो भूमि उपलब्ध करके आज आप देख रहे हैं नेरचंद में, नेर चौक में कितना बड़ा मेडिकल कॉलेज हमको केंद्र सरकार के द्वारा प्राप्त हुआ।
जी।
इसी तरह से लोगों की एक मांग थी कि हमारे को आईआईटी मिलनी चाहिए।
जी।
जब मैं केंद्र में गई तो मुझे आभास हुआ कि पूरे देश में केवल आठ आईआईटी है और नवी हम हिमाचल प्रदेश के लिए मांग रहे हैं। तो वहाँ भी वही प्रश्न उठा कि इसके लिए इतनी भूमि चाहिए। ये कोई छोटा मोटा इंस्टीट्यूट नहीं है, ये जो बसेगा तो उसके लिए जितनी भूमि उनको चाहिए थी उसकी बात आई। फिर हमने प्रदेश सरकार के समक्ष ये बात रखी तो माननीय वीरभद्र सिंह जी ने इसमें पहल की और उन्होंने कहा कि इतनी भूमि मैंने पता सता करवाया तो कमांद में हमको इतनी भूमि उपलब्ध हो जाएगी तो ये इंस्टीट्यूशन वहाँ खुल सकता है। आज उनके प्रयासों से हमें ये एम्स ये आईआईटी जैसा एक उच्च संस्थान हमको मंडी शहर के लिए मिला है और हम केंद्र सरकार के आभारी हैं कि उन्होंने हमको ये इंस्टीट्यूशन वहाँ खोल के दिया। तो ऐसी ऐसी कुछ बातें और अब भी मैं चाहती हूँ कि अब भी अगर मौका मिला तो अवश्य हम बड़ी संस्थान के लिए या बड़ी प्रोजेक्ट्स के लिए हम केंद्र सरकार के समक्ष अपनी मांगों को लेकर अवश्य यहाँ के उत्थान के लिए अपनी आवाज़ उठा सकते
प्रतिभा सिंह जी, मैं रानी शब्द को हटाता हूँ अभी, प्रतिभा सिंह जी पे आते हैं, ज़्यादा बेहतर है।
हैं। जी, वो ज़्यादा बेहतर है।
अब आपका जो मुकाबला है यहाँ पर, आपके जो प्रतिद्वंदी हैं खुशहाल ठाकुर जी हैं और भाजपा अभी सत्ता में है और कांग्रेस अभी विपक्ष में है, ऐसे में मंडी संसदीय क्षेत्र से आप अपनी जीत का दावा किस आधार पर करती हैं और किन कारणों की वजह से आप लोगों को ये कहती हैं कि आपको वोट मिलना चाहिए?
देखिए, मैं ऐसे परिवार से आई हूँ जिसका साठ साल का जीवन माननीय वीरभद्र सिंह जी का समाज की सेवा में लगा है।
जी।
ये बात ठीक है कि उनको वो राजनीति में रहे, राजनीति के द्वारा ही उन्होंने अपने लोगों की सेवा की है, तो हमने भी वो सेवा भाव उनमें देखी और जिस तरीके से वो कार्य करते थे, जिस तरीके से वो काम करते थे, जिस तरीके की उनकी भावना लोगों के प्रति थी, उनके उठते जागते सोते उनका एक ही स्वप्न था कि मैं हिमाचल प्रदेश को बहुत ऊंचाइयों तक ले जाऊं। और जो मैं समझती हूँ उन्होंने अपने कार्यकाल में बहुत किया भी, इसके लिए बहुत काम भी किए हैं जिसके लिए आज वो सदियों तक नहीं भुलाए जा सकते। और जहाँ तक राजनीति की आप बात करते हैं कि आप राजनीति में, जैसा मैंने उनसे सीखा, उनसे अनुभव किया कि हमें कोई इसके ऊपर राजनीति नहीं करनी है, एक सेवा भाव की भावना लेकर हम लोगों को में समर्पित है और लोगों की सेवा करना चाहते हैं। तो इस भाव को लेकर आज चाहे वो मुझे ये इलेक्शन जिसमें कांग्रेस पार्टी ने मुझे टिकट दिया है,
जी,
तो मैं आभार प्रकट करती हूँ कांग्रेस पार्टी का कि उन्होंने मुझे इस काबिल समझा कि मैं इस चुनाव के मैदान में उन्होंने मुझे उतारा है। आप जानते हैं कि केंद्र में भी बीजेपी की सरकार है, यहाँ पर भी बीजेपी की सरकार है। तो इस बात को ध्यान में रखते हुए मैंने आपको यही बताना चाहा कि हम लोग सेवा भाव से आगे आए हैं। वीरभद्र सिंह जी ने भी सेवा की है लोगों की, और मैं आपको ये भी स्पष्ट तौर से बताना चाहती हूँ कि कभी वो नहीं, ये इस भाव से काम नहीं करते थे कि इसके एवज़ में मुझे वोट मिले।
जी।
उन्होंने जनता के बीच में जाके भी कभी नहीं कहा कि मैं आपका काम कर रहा हूँ, देखना आपने मुझे वोट देना, कभी भी नहीं, कभी भी उन्होंने ये बात नहीं की। ठीक है, जब आप राजनीतिक मंच पर होते हैं, आप राजनीति आपको करनी पड़ती है, आपको कोई इलेक्शन कंटेस्ट करना है, उस वक़्त ज़रूर वो पार्टी के मजबूती के लिए और सत्ता में आने के लिए उन्होंने ज़रूर लोगों के सामने अपनी पार्टी की बात रखते हुए लोगों से वोट ज़रूर मांगे होंगे, पर इस ध्येय से कभी नहीं कि आपके काम किए तो मुझे वोट दें। उन्होंने अपने जो काम किए वो सेवा भाव से किए। आज मैं भी उनके पद चिन्हों पर चलते हुए उनके सपनों को साकार करना चाहती हूँ। मैंने आपको कहा मैं दो बार एमपी रह चुकी हूँ, मुझे कोई ऐसा बड़ा भारी रुचि नहीं थी कि मैं इस इलेक्शन में भाग लूँ और ना ही मैं इलेक्शन लड़ना चाहती थी, इस वजह से कि अभी बहुत कोई समय नहीं हुआ था उनको हमारे बीच में से गए, उनको खोने का भी बहुत बड़ा सदमा हमको पहुंचा है, बहुत दुख है हमको इस बात का, और हम राजनीति के फील्ड में निकले इस बात से मैं, मेरा दिल नहीं मान रहा था, परंतु लोगों के भावनाओं को देखते हुए, लोगों के आग्रह को देखते हुए, लोगों की चाह को देखते हुए मैंने दोबारा इस बारे में मनन किया और पार्टी के शीर्ष नेताओं ने भी मुझे कहा कि नहीं, आपको आना ही होगा, लोगों की सेवा करनी होगी।
जी।
सिर्फ सेवा भाव के भाव को मन में रखते हुए मैंने ये कदम उठाया और मुझे पूर्ण विश्वास है कि लोग इस खानदान की सेवा को देखते हुए, राजा साहब ने जो काम किए हैं उस बात को ध्यान में रखते हुए अवश्य मुझे इस चुनाव में अपना सपोर्ट और आशीर्वाद देंगे।
प्रतिभा सिंह जी, अभी आपके पूरे हिमाचल प्रदेश के कांग्रेस के जितने भी कार्यकर्ता हैं, सबका विश्वास आपके साथ बंधा हुआ है, आपके साथ उनकी एक डोर बंधी हुई है। ऐसे में उन सभी कार्यकर्ताओं के लिए आज आप एक प्रेरणा भी हैं, एक महिला के रूप में भी आप लीड कर रही हैं, और वैसे भी हिमाचल प्रदेश में जो जितने भी अभी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स हैं वो सभी भाजपा से ही बिलोंग करते हैं, तो अभी कांग्रेस के एक दिग्गज कहीं ना कहीं एक व्यक्ति के रूप में आप स्टैंड कर रही हैं। उन सभी कार्यकर्ताओं को जो हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस का आज बड़े चेहरा के रूप में काम कर रहे हैं, जितने भी विधायक हैं आपके या जो भी कार्यकर्ता हैं, क्या मैसेज आप उनको देना चाहती हैं इस चुनाव के बारे में और आपके और सारी पार्टी को संगठित करने को लेकर?
देखिए, जहाँ तक कांग्रेस पार्टी की बात है, अभी ठीक है कि हम लोग विपक्ष में हैं, पर मैं चाहती हूँ कि आने वाले समय में 2022 में हमारा दोबारा इलेक्शन होगा तो अभी से हम ये संदेश देना चाहते हैं कि लोगों के मन में एक बदलाव की भावना है।
जी।
वो बदलाव क्यों चाहते हैं?
जी।
क्योंकि पिछली बार मोदी जी ने आके बार बार ये बात कही कि मैं नौजवानों को रोज़गार दूँगा, मैं महँगाई को कम करूँगा, तो लोगों ने सोचा कि शायद एक ऐसा नेता हमारे बीच में आए और हमारे को बच्चों को रोज़गार मिल जाए, जो महँगाई है वो कम हो जाए। तो उस आशा से उन्होंने उनको उसको उनको सपोर्ट किया, उनको प्रधानमंत्री बनने का मौका दिया। परंतु मुझे लगता है कि आज जो ये हालात देश के हैं, जो हालात प्रदेश के हैं, आज हर व्यक्ति इस बात से पीड़ित है कि कितनी महँगाई कहाँ से कहाँ पहुँच गई, कहाँ आपने कम करने की बात कही, कहाँ आज वो आसमान को छू रही है। हर चीज़, चाहे वो खाद्य पदार्थ है, चाहे डीजल है, पेट्रोल है, आपका गैस सिलेंडर है, आज सभी की कीमतों के दाम हम कभी सोच भी नहीं सकते थे कि इतने थोड़े समय के अंदर अंदर इतना भाव कहाँ से कहाँ पहुँचेगा। तो उस बात को लेकर आज चाहे वो हमारे कार्यकर्ता हैं, चाहे सामान्य लोग हैं, चाहे महिलाएँ हैं, चाहे युवा है, सभी के दिल में एक पीड़ा है और सब परिवर्तन चाहते हैं, सब परिवर्तन चाहते हैं। आज कई लोग हमारे को मिले जो भाजपा के भी समर्थक हैं, उन्होंने भी हमसे कहा कि हम पार्टी का साथ देते हैं, हमने पार्टी के लिए बहुत काम किया है, पर आज हमें बहुत दुख से ये बात कहनी पड़ रही है कि हम जो ये हालात देख रहे हैं देश के, उसमें लोगों का भी मानना है कि इसमें बदलाव लाएंगे तभी कुछ ना कुछ संभव हो पाए पाएगा।
जी।
तो इस भावना को लेकर मैं भी लोगों के बीच में जाकर ये लोगों से आह्वान करना चाहती हूँ कि अगर हम इस घंटी को अभी नहीं दबाएंगे तो शायद ये बहुत लेट ना हो जाए। तो अभी हमको ये जो उपचुनाव आया है इसमें हमें अपनी जीत हासिल करनी है और उसी तरह से जो अगला हमारा चुनाव होगा विधानसभा का, उसमें निश्चित तौर पे कांग्रेस की जीत मुझे नज़र आती है।
जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका और हम शुभकामनाएं देते हैं आपको और हम भगवान से भी प्रार्थना करते हैं कि आप जीत कर आएँ और फिर एक बार आपका साक्षात्कार करें जब जब आप जीत जाएं। जनता के लिए आपने मैसेज दे दिए हैं, आपने राजा जी की पूरी बातों को सामने रखा है, इन्हीं सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आपने इस साक्षात्कार को किया है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने समय दिया।
Thank you, thank you. आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद, आपने शुभकामनाएं दी और मैं आपके चैनल के द्वारा चाहती हूँ कि आप ये मैसेज हमारा गांव-गांव तक और घर-घर तक पहुंचाएं, क्योंकि हमारे पास इतना समय नहीं कि अब हम हर एक व्यक्ति को टच कर सकें।
शुक्रिया जी।
तो आज मीडिया इतना मीडिया के माध्यम से हम इस संदेश को हर घर तक, हर व्यक्ति तक और हर महिला तक, हर नौजवान तक पहुंचाना चाहते हैं।
जी जी बिल्कुल। जी बहुत बहुत धन्यवाद जी आपका।
Thank you.